नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग SSC MTS एग्ज़ाम के लिए एक्सपेक्टेड टॉप 50 क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, किस पूर्वोत्तर राज्य द्वारा पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए प्रमुख रूप से अहिया विंटर फेस्टिवल आयोजित किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, मेघालय। अगला देख लेते हैं, एक बिलियन में 450 ग्राम जल में 50 ग्राम शर्करा है। विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में सांद्रता का परिकलन कीजिए। तो ऑप्शन थ्री, दस परसेंट। अगला है, अराकान और सान, यहाँ क्या भरेंगे? यहाँ भरा जाएगा म्यांमार। म्यांमार के मान्यता प्राप्त मानव जातीय समूह है। अगला है, महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के राज्याभिषेक समारोह में प्रदर्शन के लिए निम्नलिखित में से पद्म भूषण पुरस्कार विजेता नर्तकियों अथवा नर्तकों में से किसे बुलाया गया था? तो ऑप्शन है कुमारी कमला। अगला है, नकदी पास की परिघटना मुद्रा की मांग के निम्नलिखित में से किस पहलू पर आधारित है? ऑप्शन थ्री, कल्पित पहलू पर आधारित है। अगला है, मदर टेरेसा ने निर्मल हृदय धर्मशाला या रोगीशाला की स्थापना क्यों की थी? तो ऑप्शन एक, एक ऐसी जगह प्रदान करने के लिए जहां गंभीर रूप से बीमार लोग शांति से मर सकें। अगला है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो अनुच्छेद इक्यावन ए। अगला है, शंभू महाराज को किस प्रकार के नृत्य के लिए संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप प्रदान की गई? तो ऑप्शन थ्री, कथक। अगला है, भारत में अनुबंधित सिविल सेवाओं के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ऑप्शन एक, सत्येंद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे तबला उस्ताद के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन टू, उस्ताद जाकिर हुसैन।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा भाग अथवा संरचना स्तूप के सबसे ऊपरी भाग में स्थित होता है? तो ऑप्शन एक हर्मिका, क्या हो जाएगा? हर्मिका। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, किस सरकारी योजना का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण गरीब युवाओं को आर्थिक रूप से स्वतंत्र और विश्व स्तर पर प्रासंगिक कार्यबल में बदलना है? तो ऑप्शन टू दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना। अगला है, भारत ने उन्नीस सौ इक्यानवे में एनईपी की घोषणा की। एनईपी का अर्थ क्या होता है? तो option four new economic policy. अगला है, साकेवा एक धार्मिक त्यौहार है जो यहाँ क्या भरेंगे? यहाँ भरेंगे सिक्किम। सिक्किम के किरात खम्बू राई समुदाय द्वारा मनाया जाता है। अगला है, कृषि मंत्रालय की पीआरएस रिपोर्ट के अनुसार 2015-16 तक देश के खाद्यान्न उत्पादन में किन दो फसलों का योगदान 78% था? तो ऑप्शन टू गेहूं और चावल। अगला है, मुगल अधिकारी अमल गुजार मुख्य रूप से यहाँ क्या भरेंगे का कार्य करते थे? तो ऑप्शन फोर भू राजस्व एकत्रित करने का। अगला है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने एज अगेंस्ट ऑड्स शीर्षक से आत्मकथा लिखी है? तो ऑप्शन एक सानिया मिर्जा। अगला क्वेश्चन आपका बनता है, ट्रेन टू पाकिस्तान उपन्यास जो है वो किसने लिखा था? तो ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा, खुशवंत सिंह ने लिखा था। अगला, भूकंप के सबसे सामान्य प्रकार कौन से हैं? तो विवर्तनिक भूकंप। नेक्स्ट है, पूर्वी भारत में हरित क्रांति लाना मतलब bringing green revolution of eastern India नामक योजना कितने पूर्वी राज्यों में लागू की जा रही है? तो ऑप्शन फोर सात। अगला है, भूवैज्ञानिक द्वारा आमतौर पर किस विशेष प्रतीक का उपयोग शैल संस्तर, दोष विभंग, केस्टा और आग्नेय डाइक और सिल के अभिविन्यास का वर्णन करने के लिए किया जाता है? तो ऑप्शन टू नतिलंब और नति।
अगला है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने आखिरी बार ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक कब जीता था? तो ऑप्शन टू नाइनटीन एट्टी, उन्नीस सौ अस्सी में जीता था। अगला है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में आज भी कृषि में प्राचीन बांस ड्रिप सिंचाई तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन टू मेघालय। अगला है, नागरिक पंजीकरण प्रणाली report, civil registration system report पर आधारित महत्वपूर्ण आंकड़ों की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2020 में निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश में जन्म के समय सबसे अधिक लिंगानुपात दर्ज हुआ? तो ऑप्शन टू लद्दाख। अगला है, वर्ष 2019 में पद्मश्री से सम्मानित नर्तकी नटराज एक भारतीय, यहाँ क्या बनेंगे, नृत्यांगना है, तो भरतनाट्यम नृत्यांगना है। अगला है, संदीप दास निम्नलिखित में से किस ताल वाद्य यंत्र को बजाने के लिए प्रसिद्ध हैं? तो ऑप्शन थ्री तबला। अगला है, मिस्र के काहिरा में आयोजित international shooting report federation ISSF world cup 2022 में भारत ने कितने पदक जीते थे? तो ऑप्शन थ्री टोटल सात पदक जीते थे। अगला है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किस देश में हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन फोर अमेरिका में हुई थी। अगला है, कोयला, पेट्रोलियम और मिट्टी का तेल किसके उदाहरण हैं? तो ऑप्शन फोर जीवाश्म ईंधन के उदाहरण हैं। अगला है, प्रथम पैरा एशियाड की मेजबानी निम्नलिखित में से किस देश ने की थी? तो ऑप्शन एक चीन ने की थी। अगला है, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो ऑप्शन टू हेक्टर मुनरो। अगला है, मूल संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे जो यहाँ क्या भरेंगे, भागों में विभाजित थे। तो ऑप्शन थ्री टोटल बाईस भागों में विभाजित थे। अगला है, विश्व में हरित क्रांति के जनक कहे जाने वाले नॉर्मन बोरलॉग किस देश से संबंधित हैं? तो ऑप्शन एक यूएसए।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी हस्ती एक पुरस्कार विजेता मोहिनीअट्टम नृत्यांगना है? तो ऑप्शन टू नीना प्रसाद। नीना प्रसाद। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम ने अनुच्छेद 38 में संशोधन किया जिसे राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के तहत गिना गया और जिसने राज्य को आय, स्थिति, सुविधाओं और अवसरों में असमानताओं को कम करने का निर्देश दिया? तो ऑप्शन फोर चौवालीस। अगला है, सिकंदर के आक्रमण के फलस्वरूप निम्नलिखित में से किस वंश का उदय हुआ? तो ऑप्शन फोर मौर्य वंश का उदय हुआ था। अगला है आपका, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति की कॉलेजियम प्रणाली को प्रतिस्थापित कर दिया है? तो निन्यानवा संशोधन अधिनियम। अगला, सरकार द्वारा लगाई गई सीमाओं या बाधाओं को हटाने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन थ्री उदारीकरण। उदारीकरण। अगला है, सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीशों की संख्या संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार भारत के मुख्य न्यायाधीश को छोड़कर सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या कितनी है? तो ऑप्शन टू तैंतीस। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिणी सैन्य अभियान का नेता कौन था? तो ऑप्शन थ्री मलिक काफूर। नेक्स्ट आपका देख लेते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रदान की गई अंतःकरण की स्वतंत्रता को निम्नलिखित में से किन दो अनुच्छेदों द्वारा मजबूती प्रदान की गई है? तो अनुच्छेद 27 और 28। अगला है, निम्नलिखित में से कौन कीमोथेरेपी को सही ढंग से व्याख्यायित करता है? तो ऑप्शन एक चिकित्सीय प्रयोजनों के लिए रसायनों का उपयोग। अगला क्वेश्चन है आपका, हिंदू मंदिर का अंतरतम पवित्रतम स्थल जहां प्रमुख देवी अथवा देवता की मूर्ति रखी जाती है क्या कहलाती है? तो गर्भगृह कहलाती है। अगला यहाँ देखिए क्या भरेंगे, यहाँ भरेंगे ऑप्शन थ्री, एक समयावधि में देश के निवासियों द्वारा उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का कुल बाजार मूल्य सकल राष्ट्रीय उत्पाद है।
अगला है सैंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित की गई थी? तो ऑप्शन थ्री असम में आयोजित की गई थी। अगला है शक एक भारतीय शब्द है जिसका प्रयोग सिथियन नामक लोगों के लिए किया जाता है जो मूल रूप से यहाँ क्या बनेंगे से संबंध रखते थे। तो ऑप्शन एक मध्य एशिया। अगला है भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जीरो से छः वर्ष की आयु की सबसे अधिक जनसंख्या वाले शीर्ष तीन राज्यों में शामिल है? ऑप्शन फोर महाराष्ट्र। अगला है निम्नलिखित में से किसने जैविक वर्गीकरण की द्विनाम नामावली की शुरुआत की? तो कैरोलस लीनियस। अगला है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 350 बी से संबंधित है। तो ऑप्शन फोर भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों की सत्यता के संबंध में सबसे उपयुक्त विकल्प चुनिए। तो ऑप्शन फोर ए और बी दोनों सही हैं। पहला है जो भारत में ज्वारीय ऊर्जा के विकास की ओर विकास की अपार संभावना, ये सही है। हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में एक भूतापीय ऊर्जा संयंत्र चालू किया गया, ये भी सही है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।